Everyone, good evening dear student. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे IntroducingThePast. ये एसएसटी है, ठीक है ना, और Class 4 का वीडियो है, Chapter 05 है। ये डिमांडेड वीडियो है। It means मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट आया था इस चैप्टर को समझाने के लिए। बेसिकली हम साइंस के टीचर हैं, बट फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको आपके डिमांड के हिसाब से मैं पढ़ाऊँ, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे टाइमलाइन के बारे में पढ़ना है। ये हमारा History का है, ठीक है ना। तो History हम लोग किस चीज़ के लिए पढ़ते हैं, History कहने का मतलब होता क्या है, पहले इस चीज़ को जान लो, तब ये चीज़ आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। मतलब बीते हुए कल के बारे में इसमें हमको पढ़ना होता है, ठीक है। बीते हुए कल मतलब कि हमारे पास्ट में, ठीक है, हमारे पास्ट में क्या क्या हुआ था, कब क्या हुआ था, किस टाइम में क्या हुआ था, उस चीज़ के बारे में हम लोग History में जानते हैं, ठीक है ना। क्योंकि हमारे पास्ट में तो बहुत सारा चीज़ हुआ था ना, बहुत ही सारा अनगिनत चीज़ है जो कि हमको इस बुक में पढ़ना होता है। तो पहले टाइमलाइन, टाइमलाइन एक लाइन होता है जो कि टाइम को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है, टाइम को दिखाने के लिए यूज़ किया जाता है। ये क्या शो करता है, इवेंट शो करता है जो पास्ट में हुआ है। इवेंट जो घटना जो हमारे पास्ट में, जो हमारा कल बीत गया, पुराना ज़माना, उसमें जो चीज़ हुआ है उस चीज़ के बारे में हमको यहाँ पे दिखाता है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर से। इसका मतलब क्या होता है बाबू, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कहने का मतलब वो चीज़ जो कि टाइम टू टाइम जो चीज़, कैसे कि हमारा पास्ट में ये टाइम, इस टाइम ये चीज़ हुआ था, उस टाइम ये चीज़ हुआ था, तो टाइम टू टाइम होता है ना, तो उसी को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बोलते हैं हम लोग, ठीक है बाबू। जो पुराना डेट्स होता है, इवेंट्स, वो हमारा लेफ़्ट टाइमलाइन में लिखा हुआ रहता है, और जो अभी चीज़ जो अभी चल रहा है रिसेंट में, उसको राइट साइड में, ठीक है। एक लेफ़्ट होता है, एक राइट होता है। तो लेफ़्ट में उस चीज़ को लिखा हुआ रहता है ना, लेफ़्ट साइड में, जो हमारा पुराना पास्ट में जो चीज़ घटना हो चुका है, ठीक है, और राइट में उस चीज़ को लिखा हुआ रहता है जो घटना अभी रिसेंट में हो रहा है, ठीक है, अभी हो रहा है। गॉट it, ये दोनों में डिफरेंस समझ गए आप लोग। टाइमलाइन हमको क्या मदद करता है समझने के लिए कि कोई भी चीज़ कब, मतलब कब हुआ है, ठीक है, पार्टिकुलर इवेंट कब, कोई भी चीज़ कब, मतलब कि कितना समय में हुआ है, कब हुआ है, ये चीज़ हमको समझने में मदद करता है टाइमलाइन। लेकिन how do we retain information about the people who lived in a very long time ago on a timeline. लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि हम कैसे इन्फॉर्मेशन लिख सकते हैं लोगों के बारे में जो बहुत लंबे समय तक टाइमलाइन में रहे हैं, ठीक है, लंबे समय तक पुराने ज़माने में जो होते थे ना, तो उसको कैसे, तो अभी हम लोग यहाँ पे चलो देखते हैं उसके बारे में क्या बोल रहा है। हम लोग कैलेंडर यूज़ करते हैं, ठीक है, इस चीज़ को जानने के लिए कैलेंडर यूज़ करते हैं, डेट को जानने के लिए, मंथ्स को जानने के लिए, ईयर्स को जानने के लिए, ये चीज़ पता है आपको। कैलेंडर जो हम लोग यूज़ करते हैं अभी के डेट में, उसको जियो जियो ग्रीगोरियन कैलेंडर इसको बोला जाता है, ठीक है ना। इस कैलेंडर को हम लोग यूज़ करते हैं अभी के डेट में, ठीक है। This calendar was develop in Europe. ये कैलेंडर कहाँ पे डेवलप किया गया था, यूरोप में डेवलप किया गया था। कब, कौन सा ईयर में पंद्रह सौ बयासी सी ई में। अभी हम लोग इस चीज़ के बारे में भी जानेंगे, सी ई और बी सी ई ये क्या होता है, ठीक है ना। इसमें बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, तो अभी क्लियर हो जाएगा आपको। चलिए, और ज़्यादातर लोग जो यूरोप में रहते हैं ना, जो लोग ज़्यादातर यूरोप में रहते थे वो किसको फॉलो करते हैं, क्रिश्चियनिटी को। क्रिश्चियनिटी का नाम क्रिश्चियन जाति को फॉलो करते थे उस टाइम, ठीक है ना। क्रिश्चियन लोग को ज़्यादा फॉलो करते थे जो यूरोप में रहते थे। और उनको they regarded the birth of Jesus Christ, वहाँ पे एक जीसस क्राइस्ट थे, उनके वो जो उनका जो जन्म हुआ था वो बहुत एक इम्पोर्टेंट घटना था। जब उनका जन्म हुआ था ना जीसस क्राइस्ट का, ये एक आदमी है जो कुछ होंगे कि उनके बारे में आप पढ़ सकते हो गूगल से सर्च करके, ठीक है, जो बहुत इम्पोर्टेंट थे उस टाइम के समय में, ठीक है, क्रिश्चियन थे वो। Thus the calendar began from year first, उसी टाइम से कैलेंडर स्टार्ट हुआ था फर्स्ट ईयर से। The year when Jesus Christ was born, और वो ईयर जब जीसस क्राइस्ट जन्म हुए थे, ठीक है। द ईयर्स दैट, ये चीज़ यहाँ से यहाँ तक ये समझना बहुत ज़रूरी है, इस चीज़ को आप लोग समझ जाओगे, अच्छा समझ में आने लगेगा आपको, कॉमन ईरा और बी सी। और यहाँ पे क्या बोल रहा है कि वो ईयर जो जीसस क्राइस्ट के बर्थ के बाद आता था उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग, कॉमन ईरा के नाम से, ठीक है ना। अब समझ में आ गया कॉमन ईरा कब हम कब लिखा जाता है। ये मतलब कि ये जो पंद्रह सौ बयासी है और सी ई लिखा हुआ है तो मतलब कि ये उनके जन्म के बाद का है, ठीक है, जन्म के बाद का है, तब इसको ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। जन्म उनका हो गया, उसके बाद अगर कोई घटना हुआ तो और उसको डेट लिखा जाएगा उस कैलेंडर में, तो उसके बाद वहाँ पे सी ई लिखा जाएगा, कॉमन ईरा जिसको हम लोग फुल फॉर्म बोलते हैं। क्लियर हो गया ये। और हमको पता है कि हमारा जो पास्ट है उन उनके जन्म से पहले बहुत ज़्यादा पुराना है, ठीक है। When we count the years backward, जब हम लोग काउंट करते हैं पीछे को, तो इसका मतलब कि हम लोग क्या काउंट कर रहे हैं, जन्म के, जैसे कि क्राइस्ट जो है जिनका जन्म हुआ था उसके बाद का जो भी डेट आता है, जो भी घटना हुआ था उसको हम लोग सीई में लिखते हैं। और इनका घटना के पहले बहुत सारा घटना हो चुका था, जन्म होने से पहले बहुत सारा घटना हो चुका था, तो उस चीज़ को जो लिखा जाता है डेट में उसको बी सी ई में लिखा जाता है, ठीक है। बिफोर, बिफोर मतलब पहले होता है, और सी मतलब कॉमन ईरा। कॉमन ईरा मतलब क्या कि उनके जीसस क्राइस्ट के जन्म के बाद का जो आया उसका बाद उसको सी लिखाने लगा, और उनके जन्म से पहले बी सी लिखाता है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया दोनों ना आपको। अब यहाँ पे देखो टाइमलाइन, जब हम लोग टाइमलाइन बनाते हैं, ठीक है, तो we write the events which took place in B C towards the left side. अब देखो हम लोग उस इवेंट को, उस घटना को uh, लिखते हैं जो जन्म, उनका जन्म से पहले हुआ था, बी सी ई लिखते हैं, ठीक है। बी सी ई जो उनका जन्म से जो पहले हुआ था उसको हम लोग लेफ्ट साइड में लिखेंगे। अभी हम जस्ट बचाएं जो पास्ट वाला चीज़ को लेफ्ट साइड में लिखेंगे, ठीक है ना। और इसको कैसे लिखा जाता है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। डिसेंडिंग ऑर्डर समझते हो क्या होता है? असेंडिंग मतलब बढ़ते क्रम में, डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब घटते क्रम में, ठीक है बाबू। और इवेंट जो उनको जन्म के बाद हुआ था, जन्म के दौरान हुआ था और उसके बाद, तो उसको राइट साइड में लिखा लिखा जाता है, ठीक है ना। मतलब कि अभी उनका जन्म के, अब तो जन्म पहले ही बहुत पहले हो चुका था, तो अभी भी जो घटना हो रहा है रिसेंट में भी, तो उनका जन्म के बाद ही ना, अब तो सब बी सी बी सी ही होगा, ठीक है, क्योंकि उनका जन्म के बाद हो रहा है तो बी सी ही होगा। ओके डियर, तो दिस इवेंट, और उसको हम लोग राइट साइड में लिखते हैं, ठीक है। और this event are written in से, ये वाला इवेंट को हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे, इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे, ठीक है, उनका जन्म से पहले वाला टाइमलाइन को, और जन्म के बाद वाला को जो राइट साइड में लिखते हैं उसको हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे। क्लियर है यहाँ तक? एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देख सकते हो 500 बीसी मतलब कि उनका जन्म के पहले 1000 बीसी, 1500 बीसी, 500 बीसी, 1000 सीई, ठीक है, जन्म के बाद हो गया, ये भी जन्म के बाद, ये भी जन्म के बाद, टाइमलाइन पे हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। देखो ये ये जन्म का, जीसस क्राइस्ट का जन्म का है, उसके पहले का है। ये ये जो दिखाई दे रहा है आपको यहाँ से, ये वाला, ये इतना आपको उनका जन्म से पहले का है और ये सारा चीज़ है जन्म के बाद का है, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हो लेफ्ट राइट, ठीक है, इसको हम लोग राइट वाला को असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे, इसको हम लोग डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे। क्लियर हो गया है आपको? अब हम लोग यहाँ History का मीनिंग को समझते हैं कि History का मतलब क्या है, उसका मीनिंग क्या है। जितने भी इवेंट होते हैं, जितने भी घटना होते हैं पास्ट में बीत गए हैं कल, उस उसमें जो घटना हुए थे, जो लोग बहुत लंबे समय तक रह रहे हैं, History का पार्ट है वो, ठीक है, ओके ना, वो History का पार्ट्स हैं जो लंबे समय तक रहे हैं। The word history has been taken from the Latin word. जो वर्ड History है ना, उसको कहाँ से लिया गया? लेटिन वर्ड से लिया गया है, हिस्टोरिया। ये हिस्टोरिया एक लेटिन वर्ड होता था पहले, ठीक है, अब यहीं से इसको निकाल कर History वर्ड बनाया गया है, ठीक है। इसका मतलब कि account of details and past event. History कहने का मतलब आपको स्टार्टिंग में ही बता दिए थे कि उस चीज़ का डिटेल जो पास्ट इवेंट जो बीत गया है कल, उसका घटना जो जो हुआ है, जो बीते हुए कल में जो घटना हुए हैं उसके बारे में डिटेल, ठीक है। Therefore history is a study of past event. इसलिए History क्या बोला जाता है, इसको पढ़ा जाता है, पास्ट में जो घटना हुए हैं उस चीज़ के बारे में स्टडी किया जाता है। पास्ट में बहुत सारा चीज़ हुआ है जिसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं, History में ही पढ़ते हैं, तो इसीलिए History बुक निकाला गया ताकि हम लोग को पास्ट के बारे में पता चले कि हमारा पास्ट में क्या-क्या हुआ था, कैसा घटना हुआ था, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे हमारा नेक्स्ट टॉपिक है how do you know about the past. अब हम अपने पास्ट के बारे में कैसे जानते हैं। पास्ट मतलब बीत गया है आप लोग पढ़ते हो ना टेंस में, पास्ट टेंस फ्यूचर टेंस, तो पास्ट हमारा बीता हुआ कल होता है, फ्यूचर हमारा जो आगे होने वाला है उसके बारे में, और प्रेजेंट मतलब कि अभी जो हो रहा है, जैसे कि अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं, तो ये प्रेजेंट हो गया। ठीक है बाबू। अब यहाँ पे देखो, we can learn about the past with the help of various source of history. हम लोग पास्ट के बारे में कैसे पढ़ सकते हैं, बहुत सारे History का सोर्सेस हैं। कहने का मतलब कि History का बुक हो गया, और भी History के बारे में आप टीवी में भी देख सकते हो, ठीक है ना, और न्यूज़ चैनल से भी जान सकते हो बहुत सारा। तो ये सब सोर्सेज हैं History का जिसके थ्रू हम जान सकते हैं। कोई जो History के बारे में जानता हो उससे आप जान, उससे आप पूछ कर पता लगा सकते हो, ठीक है। तो ये सब सोर्सेस हो गए। कैसे रैन जो है बरसात है, ये पानी का सोर्सेस है, ये हमको बारिश, बारिश से पानी आता है, तो यही सोर्सेस इसी तरह से हम यहाँ भी कह सकते हैं। Sources can be in the form of form of object which are used by the people in the. देखो ये जो होता है ना, ये सोर्सेस यूज़ किया जाता है ऑब्जेक्ट के फॉर्म में, ठीक है। ऑब्जेक्ट मतलब कोई भी चीज़ हो जाता है, हम भी एक ऑब्जेक्ट है, किताब भी ऑब्जेक्ट है, अगल बगल जो चीज़ दिख रहा है वो भी ऑब्जेक्ट है, जो जिसको लोगों के द्वारा यूज़ किया जाता था पुराने ज़माने में, पास्ट में। एग्जाम्पल के तौर पे देखो, कॉइन्स, सिक्का जो होता था, ये देखो सिक्का हो गया, यूटेंसिल्स बर्तन वगैरह हो जाते थे, यूटेंसिल टूल्स वगैरह, कोई हथियार हो गया, पुराने ज़माने का जो हथियार लोग यूज़ करते थे, मानव जाति जो हथियार यूज़ करते पत्थर से बनाते थे ना हथियार, ठीक है। और ज्वेलरी वगैरह से, पुराने ज़माने के ज्वेलरी जो गहना वगैरह पहनती थी लड़कियां लोग, उस उससे भी आप जान सकते हो। We also get a information from the old books and paper. और हम लोग को और इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिल सकता है, पुराना किताब से और पेपर से, ठीक है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मनुस्क्रिप्ट बोलते हैं। जिसको क्या बोला जाता है, मनुस्क्रिप्ट। इन सब चीज़ों को मनुस्क्रिप्ट बोला जा सकता है। क्यों? क्योंकि इन सब चीज़ों से हमको पास्ट के बारे में पता चलता है, जो कि which were written during a particular period, जो कि पार्टिकुलर पीरियड में लिखा गया है। कहने का मतलब कि वो चीज़ घटना हो गया, उसके बाद उसको लिखा गया है कोई पीरियड में, कि जैसे कि 1580 से 1590 के बीच में ये घटना हुआ था, तो ये चीज़ उस टाइम लिखा गया, ठीक है, ऐसे, ठीक है बाबू। अब यहाँ पे देखो, जैसे पेंटिंग हो गया, क्लोथ्स हो गया, पुराना फर्नीचर हो गया, मोन्यूमेंट्स, मोन्यूमेंट्स कहने का मतलब कैसे दिल्ली में ताजमहल हो गया, लाल किला हो गया, ये सब मोन्यूमेंट्स हैं, ठीक है, किला है जो कि हमको इन्फॉर्मेशन, वहाँ पे जाओगे आप कुतुब मीनार में जाओगे तो वहाँ पे देखोगे History के बारे में बहुत सारा कुछ लिखा हुआ है पत्थरों पे, उस चीज़ से आपको पता चलेगा कि इसमें इस टाइम वहाँ पे लिखा गया है कि ये इतना में बनाया गया है, ये इतना में बनाया गया है, तो इससे भी पता चल रहा है ना आपको, इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, गैदर हो रहा है, आप इकट्ठा कर रहे हो पास्ट के बारे में। और वो लोग जो History के बारे में पढ़ते हैं उसको हिस्टोरियन बोलते हैं। जैसे कि हम History के बारे में पूरा जान रहे हैं मान के चलो, तो हम क्या हो गए, हिस्टोरियन हो गए, ठीक है।
अब कैसे जो फ्लाइट उड़ाता है उसको हम लोग पायलट बोलते हैं, तो जो History पढ़ता है उसको हम लोग हिस्टोरियन बोलेंगे। सिंपल सा बात, जो हमको पढ़ाता है उसको हम टीचर बोलते हैं, तो जो History पढ़ाएगा उसको हमको, जो History के बारे में जानता हो उसको हम लोग हिस्टोरियन बोलेंगे। ये देखिए ओल्ड कॉइन है, पुराने ज़माना का सिक्का ऐसा होता था। ये क्ले पोट है, मिट्टी का एक घड़ा है, पोट है, ठीक है। ये उस, ये स्टोन टूल्स है जो अर्ली ह्यूमंस इन्वेंट किए थे, ठीक है ना, टूल्स हैं, हथियार हैं। अब History ऑफ इंडिया, इंडिया का History है यहाँ पे। India has a wonderful and glorious past. India जो है वंडरफुल है, ग्लोरियस पास्ट है, इसका मतलब कि बहुत अलग ढंग का है पास्ट, इसका पढ़ने में आपको अच्छा लगेगा। Since our past dates back and thousands of year, it has been divided into three periods. हमारा जो पास्ट है, हमारा जो पास्ट है ना, वो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, मतलब कि बहुत हज़ारों साल पहले का भी है यहाँ पे, बहुत साल पहले का, जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और इसको तीन पीरियड में डिवाइड किया गया है, वही अलग-अलग पीरियड बांट दिया गया है। कहने का पीरियड क्या होता है कि उस टाइम, अ, एशियंट पीरियड, मतलब कि एशियंट पीरियड पुराना ज़माने के बारे में, फिर मेडिवल पीरियड है, मॉडर्न पीरियड है, तीन पीरियड है। तीनों पीरियड के बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे। पहले हम लोग एशियंट पीरियड के बारे में जानेंगे कि एंशियंट पीरियड होता क्या है, इसमें क्या-क्या हुआ था, ठीक है। देखो इंडिया में जो एशियन पीरियड कब से स्टार्ट हुआ था, pre history and continue till 700 CE, ठीक है। ये इंडिया में स्टार्ट हुआ था एशियन पीरियड History से पहले, और कब तक चला था, History जो था ना उससे पहले, और कब तक चला था, 700 बीसी में, 700 सीई में, मतलब कि क्राइस्ट के जन्म के बाद तक चला था ये, ठीक है। और प्री History वो ऐसा पीरियड होता है, प्री History ऐसा पीरियड है, प्री History समझ लो, ऐसा पीरियड है कि History का इन्फॉर्मेशन मतलब लिखने से पहले ही वो पीरियड स्टार्ट हो गया था, ठीक है ना। कि ऐसा नहीं कि History का, अ, अभिमान के अभिमान के हम लोग सब नया लाइफ स्टार्ट किए, ठीक है। हम, ये, हम लोग का History कुछ नहीं है, हम लोग सब आसमान से टपके हैं अभी। तो अब स्टार्ट हुआ हम लोग का सारा कोई आज पे, तो अब हम लोग का कुछ साल बीत गया, तो अभी तक History के बारे में कुछ लिखा नहीं गया है। तो जब तक लिखा नहीं गया था तब से ही ये स्टार्ट था एंशिएंट पीरियड। क्लियर हो गया। The period begins with the early farming settlement of the Indus Valley, moves towards the growth of cities. और ये पीरियड जो स्टार्ट हुआ था फार्मिंग सेटलमेंट से पहले, जैसे कि फार्मिंग वगैरह जो था उससे पहले हुआ था। इंडस वैली जो था ना, इंडस वैली का जो फार्मिंग सेटलमेंट था उससे पहले ये स्टार्ट हो गया था, और फिर सिटीज़ का, आ, ग्रोथ होना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। वो मूव किए थे किस तरफ, सिटीज़ के तरफ मूव किए थे।
ओके डियर, और उस टाइम लगभग 1500 बीसी, बीसी मतलब क्राइस्ट के जन्म से पहले की बात हो रही है अभी। तो उस टाइम कुछ ट्राइब्स, ट्राइब्स कहने का मतलब जनजातियाँ होते हैं जो लगभग इधर उधर मूव करते रहते हैं। अब अपने अगल बगल भी अभी भी बहुत लोग ऐसे हैं ट्राइब्स जिनके पास घर नहीं होता है, एक जगह से दूसरे जगह मूव करते रहते हैं। आप देखते होंगे अगल बगल, ठीक है, कोई झोपड़ी लगा के रह रहा है तो कोई रोड पे सो रहा है, तो एक जगह है यहाँ, फिर कुछ दिन में दूसरे जगह चले जाएंगे। तो पहले ऐसे ही होते थे। तो कुछ ट्राइब्स कहाँ से आए? तो सेंट्रल एशिया से आए थे और कहाँ तक? इंडिया के सब कॉन्टिनेंट तक, ठीक है, सेंट्रल इंडिया से आए थे, सेंट्रल इंडिया से आए थे और सब कॉन्टिनेंट तक गए थे। ये पीपल को क्या बुलाया जाता था? इंडो आर्यंस भी बुलाया जाता था। उस टाइम पीरियड जो 1500 बीसी ही था, बिफोर क्राइस्ट, मतलब कि 1500 से पहले का जो था, बिफोर क्राइस्ट के पहले का, वो रेफ़र किया गया था एक वैदिक एज, ठीक है, एक वैदिक एज उस उस टाइम माना जाता था इसको, वैदिक एज। क्यों देखते हैं, because the Vedas were written during the, क्योंकि वेदास जो थे, वेदास उसी टाइम के समय लिखा गया था, वेदास वगैरह, ठीक है ना, जैसे कि रामायण हो गया, ये सब महाभारत हो गया, इसी पीरियड में लिखा गया था। कौन सा पीरियड में? एंशिएंट पीरियड में लिखा गया था, ठीक है बाबू। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। Many kingdoms were formed in the northern part of India during the ancient period. अब बहुत सारे साम्राज्य बनाए गए थे नॉर्दर्न इंडिया का नॉर्दर्न पार्ट में, ठीक है, इस पीरियड में, ठीक है। Magadha emerge as the most powerful kingdom of the, एक मगाधा थे, मगाधा भी एक किंगडम थे जो इस साथ में इमर्ज हो गए थे एक साथ में, ठीक है, और एक पावरफुल किंगडम बनाया था नॉर्थ इंडिया में, ठीक है बाबू। पावरफुल किंगडम कहने का मतलब साम्राज्य होता था, उनका एक संगठन होता था, ठीक है। और 321 ईस्वी में बिफोर क्राइस्ट बीसी लिखा हुआ है, आप देख रहे हो, एक चंद्रगुप्ता मौर्यन जो कि बिकम रूलर ऑफ मगाधा, और मगाधा का, मगाधा एक जगह का नाम है, वहाँ का एक रूलर बने थे, ठीक है, वो रूलर बने थे। And founded the Mauryan dynasty, और फिर मौर्यन डायनेस्टी को बाद में वो फाउंड आउट किए थे, खोज किए थे मौर्यन डायनेस्टी का। और फिर बाद में उसका जो ग्रैंडसन है अशोका, वहाँ का रूलर बने, ठीक है, जो कि बहुत बहादुर थे, ठीक है ना। जो अशोका बने थे वो बहुत पावरफुल थे, ठीक है, और ब्रेव भी थे, बहादुर थे। ही फाउट मेनी वॉर्स, और बहुत मतलब झगड़ा वगैरह किए थे, फाइटिंग किए थे, वॉर्स भी हुआ था उनके साथ दूसरे किंगडम से अपना, जैसे कि कैसे पहले होता था कि ये साम्राज्य वो साम्राज्य, ये अशोका का है तो ये दूसरा का है, तो ये दोनों में भिड़ंत हुआ, मारपीट हुआ, तो बहुत सारे किंगडम से वो आ, लड़े भी थे, वार हुआ था। The however the war with the Kalinga brought about the change in Ashoka. और जो वार हुआ था कलिंगा एक था किंगडम, उससे चेंज हुआ था अशोका में कुछ, मतलब उनसे, उनसे जब झगड़ा हुआ था तो कुछ चेंजेस हुए थे। और उस टाइम जो झगड़ा हुआ था कलिंगा वार से, तो उसमें बहुत लोगों का खून वगैरह बहा था, बहुत लोग अपना लाइफ मतलब कि अपना लाइफ खो दिए थे कलिंगा वार में, और इससे वो बहुत अपसेट हुए थे अशोका, ठीक है ना। और वो डिसाइड किए कि अब फाइट नहीं करना है कोई भी, कोई भी किंगडम थे। और वो क्या किए कि फिर आ, मतलब कि ये सब देख कर वो डिसाइड किए कि नहीं अब नहीं लड़ना है, क्योंकि बहुत का लॉस, लाइफ लॉस होता है, ठीक है, इसके कारण। और फिर वो क्या करना स्टार्ट किए, बहुत सारे रॉक वगैरह पिलर वगैरह बनाना स्टार्ट किए, और बहुत जगहों पे अलग-अलग पार्ट में वो मतलब कुछ मैसेज उस पर लिख दिए ताकि उससे लोग पढ़ पाएँ उस मैसेज को, ठीक है ना। ठीक है दिए, तो आज इस वीडियो को हम इतना ही तक रखते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग वीडियो हो चुका है, और नेक्स्ट पार्ट टू वीडियो हम फिर बनाएंगे इसमें। अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। डियर, एक्चुअल हम साइंस के टीचर हैं तो एस एस टी हम फर्स्ट टाइम पढ़ा रहे हैं, तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ आप हमको मोटिवेट कीजिए, हम और भी पढ़ाएंगे आपको और भी चैप्टर। Bye, take.